सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। विद्यार्थियों, हमने सीमा विधि द्वारा निरपेक्ष दहली किस तरह ज्ञात किया जाता है या निरपेक्ष दहली का मापन किस प्रकार किया जाता है, इसका अध्ययन किया। अब सीमा विधि द्वारा भिन्नता दहली या Differential Threshold ज्ञात करना हम इस अध्याय में पढ़ेंगे। विद्यार्थियों, एब्सोल्यूट थ्रेशोल्ड या एब्सोल्यूट लाइमन या निरपेक्ष दहली और भिन्नता दहली जिसको हम अभी ज्ञात करने वाले हैं, इन दोनों विधियों में यह अंतर है कि भिन्नता दहली या Differential Threshold को ज्ञात करते समय जब हम प्रयोज्य या सब्जेक्ट को उद्दीपक जो प्रस्तुत करेंगे उसमें प्रत्येक प्रयास में हम प्रायोज्य को दो उद्दीपक देंगे, जिसमें एक मानक उद्दीपक होगा या स्टैंडर्ड उद्दीपक जिसको एस से डिनोट किया जाता है, और दूसरा परिवर्तनीय उद्दीपक या वेरिएबल उद्दीपक है जिसे हम वी से डिनोट करते हैं। तो हमने ये बताया कि Differential Threshold में प्रायोज्य को दो उद्दीपक दिए जाएँगे, एक मानक उद्दीपक या स्टैंडर्ड उद्दीपक होगा और दूसरा वेरिएबल या परिवर्तनीय उद्दीपक होगा। और इसमें प्रयोज्य का यह कार्य होगा कि वह अनुमान लगाकर बताएगा कि जो परिवर्तनीय उद्दीपक है उसके द्वारा उत्पन्न संवेदनाओं की मात्रा मानक उद्दीपक से उत्पन्न संवेदनाओं की मात्रा से अधिक है, कम है या बराबर है। मतलब जो हमने वेरिएबल स्टिमुलस दिया है और जो हमने स्टैंडर्ड स्टिमुलस दिया है, इसमें सब्जेक्ट को ये बताना होता है कि जो वेरिएबल स्टिमुलस से सेंसेशंस उत्पन्न हो रहे हैं उसकी मात्रा स्टैंडर्ड उद्दीपक से उत्पन्न होने वाली संवेदनाओं या सेंसेशन की मात्रा से अधिक है, कम है या उसके बराबर है।
और जब प्रायोज्य अपनी अनुक्रियाएँ देगा तो अधिक के लिए हम प्लस का निशान लगाएँगे, कम के लिए माइनस का और बराबर के लिए इक्वल टू का चिन्ह लगाएँगे। विद्यार्थियों, जैसे हमने बताया कि इसमें दो उद्दीपक दिए जाएँगे, ऐसा करना यहाँ पर इसलिए आवश्यक है क्योंकि जो एक्सपेरिमेंटर है या जो प्रयोग करता है वह भिन्नता दहली ज्ञात करते समय यह जानना चाहता है कि जब दो उद्दीपकों को प्रायोज्य को दिया जाता है तो क्या प्रायोज्य दो उद्दीपकों के बीच अंतर कर सकने की क्षमता रखता है या नहीं। जिस तरह हमने निरपेक्ष दहली का सीमा विधि से ज्ञा, सीमा विधि द्वारा ज्ञात किया था, उसमें हमने असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर रखा था। उसी तरीके से ये जो प्रयास किए जाएँगे उसमें भी आरोही व अवरोही क्रम होंगे। विद्यार्थियों, सीमा विधि द्वारा निरपेक्ष दहली को ज्ञात करने के लिए हमने आपको ये टेबल में दर्शाया है। आप इस टेबल में अगर देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि लेफ्ट हैंड साइड पे कंपैरेटिव स्टिमुलस जो है वो लिखा है, कंपैरेटिव या वेरिएबल स्टिमुलस या परिवर्तनीय उद्दीपक। और ये जो परिवर्तनीय उद्दीपक है वो 290 से लेकर 310 तक है। इसके बीच में आप देख रहे हैं एक निशान लगा हुआ है जहाँ पर एस टी लिखा हुआ है और वो 300 है। एस टी यहाँ पर मानक उद्दीपक या स्टैंडर्ड उद्दीपक है। अब इसके आगे आप देख रहे हैं कि प्रायोजन ने जो प्रतिक्रियाएँ दी है वो कम के लिए माइनस, बराबर के लिए इक्वल टू और ज़्यादा के लिए प्लस से दर्शाई गई है। जैसा कि हमने अभी आपको बताया था कि इसमें असेंडिंग और डिसेंडिंग यानी आरोही और अवरोही क्रम निरपेक्ष दहली की तरह ही प्रयोग में लिए जा रहे हैं। इसमें भी पहले आप असेंडिंग ऑर्डर में उद्दीपक को प्रस्तुत करेंगे, फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में, फिर अगेन असेंडिंग और डिसेंडिंग, इस तरीके से आपको प्रायोजक को ये प्रयास करवाने हैं। विद्यार्थियों, इस तालिका में जो उद्दीपक प्रयोग में लिया गया है वह साउंड उद्दीपक है, या हम कह सकते हैं कि ध्वनि उद्दीपक का प्रयोग किया गया है। इसमें जो स्टैंडर्ड उद्दीपक है वह 300 है, जो यह दर्शाता है कि जो साउंड या ध्वनि की तीव्रता है वो 300 पर उन्होंने स्टैंडर्ड रखी है या मानक रखी है। तो हम प्रायोज्य को 290 पर सेकंड पर जब यह ध्वनि सुनाएँगे और फिर उसे 300 पर साइकिल पर ध्वनि सुनाकर यह पूछेंगे कि आपको जो पहले ध्वनि सुनी वह तेज थी या कम थी या उसके बराबर थी। तो प्रायोज्य जो अनुक्रिया देगा उसको हमें नोट कर लेना है। यदि वह कहता है कि उसे कम लगी तो आप माइनस लिखेंगे और अगर वो कहता है बराबर लगी तो आप इक्वल टू का निशान लगाएँगे। जैसे कि प्रस्तुत टेबल में 290 पर उसे कम आवाज़ सुनाई दे रही थी तो उसने माइनस का निशान लगाया। उसी तरी, इसी तरीके से हम वेरिएबल स्टिमुलस को और स्टैंडर्ड स्टिमुलस को बार बार प्रस्तुत कर कर प्रायोज्य से अनुक्रिया देने को कहेंगे। प्रयोग समाप्त होने पर ट्रांजैक्शन पॉइंट्स या टी प्लस और टी माइनस की गणना की जाएगी और उसके बाद इनका मीन या मध्यमान निकालकर Differential Threshold या डिफरेंशियल लाइमन या भिन्नता दहली की गणना की जाएगी। विद्यार्थियों, इसमें क्रम प्रभाव या ऑर्डर इफेक्ट को दूर करने के लिए जो आधे प्रयास होंगे प्रयोग में, उसमें मानक उद्दीपक को पहले दिया जाएगा या पहले सुनाया जाएगा और मानक उद्दीपक जैसे इस प्रयोग में 300 पर सेकंड साइकिल ध्वनि है तो उसको पहले प्रस्तुत किया जाएगा और उसके बाद में तुलनीय, जैसे मैंने बताया पहले आपने 300 डेसिबल्स का साउंड सुनाया, उसके बाद में 290 का सुनाया। और कुछ प्रयासों में हम पहले वेरिएबल को देंगे, जैसे 290 को पहले सुनाएँगे और 300 को बाद में सुनाएँगे। ऐसा करने पर जो क्रम प्रभाव है, अगर हम एक ही क्रम में देंगे तो हो सकता है कि प्रायोज्य उसको जो अनुक्रिया देने में क्रम का उस पर प्रभाव पड़े। इसलिए इस क्रम प्रभाव को कम करने के लिए मानक, कई बार मानक उद्दीपक पहले और कई बार मानक उद्दीपक बाद में दिया जाता है।
विद्यार्थियों, डीएल की गणना करने के लिए जो हमने टेबल में अनुक्रियाएं या रिस्पॉन्सेज नोट किए हैं उसका ट्रांजैक्शन पॉइंट निकालेंगे और उसके लिए हमने टी प्लस का और टी माइनस का निशान लगाया है। टी प्लस निकालने के लिए जहाँ पर भी अनुक्रियाएं या रिस्पॉन्सेज चेंज हो रहे हैं वहाँ पर हमें दोनों अनुक्रियाओं को प्लस करके टू से डिवाइड करना है, जिससे आपको ट्रांजैक्शन पॉइंट्स प्राप्त हो जाएंगे। और जब ट्रांजैक्शन पॉइंट आ जाते हैं तो इनका मीन या मध्यमान निकाला जाता है, जिसके लिए सिग्मा एक्स अपॉन एन का फॉर्मूला लगाकर जो है वो T mean of T plus या मध्यमान टी प्लस निकाला जाएगा और मध्यमान टी माइनस निकाला जाएगा। उसके बाद आप देख रहे हैं कि अपर डीएल या अपर डिफरेंशियल लाइमन जो है उसकी गणना की जाएगी। उसके लिए mean of T plus minus standard किया जाएगा। स्टैंडर्ड या मानक हमने बताया 300 रखा है, इसलिए जितने भी मीन ऑफ टी प्लस है जो हमने ऊपर निकाल लिया 301.4, उसमें से 300 माइनस कर दिया जाएगा। उसी प्रकार लोअर डीएल निकालने के लिए स्टैंडर्ड या मानक में से मीन ऑफ टी माइनस किया जाएगा, जो भी जिसकी भी गणना हम ऊपर कर चुके हैं, जो 297.2 है। इस प्रकार 300 में से 29.72 को माइनस कर दिया जाएगा और आपको अपर डीएल और लोअर डीएल प्राप्त हो जाएगा। अब विद्यार्थियों, डीएल या डिफरेंशियल लाइमन या भिन्नता दहली का फॉर्मूला है जो कि है upper DL plus lower DL upon two. तो अपर डीएल और लोअर डीएल की गणना हम कर चुके हैं। 1.4 प्लस 2.8 है, जिसको हमने 2 से डिवाइड किया और इस तरीके से Differential Threshold की गणना हो जाएगी और ये Differential Threshold यहाँ पर 2.1 हमें प्राप्त हुआ। इसी प्रकार विद्यार्थियों, पॉइंट ऑफ सब्जेक्टिव इक्वालिटी या आत्मपरक समता बिंदु का की भी गणना की जाएगी और कांस्टेंट एरर भी इसमें हमें, इसमें हमें गणना करनी पड़ेगी। इस प्रकार विद्यार्थियों, आपने यह देखा कि सीमा विधि द्वारा भिन्नता दहली या डिफरेंशियल लाइमन को किस प्रकार ज्ञात किया जाता है और इसकी हमने विस्तार से विवेचना की। इस अध्याय में विद्यार्थियों हम इतना ही पढ़ेंगे। सभी विद्यार्थियों को धन्यवाद।